इस कारेक्रम के पुन्यार जखें इवं अक्षद अपार्टमेंट प्राइवेट लिमिटेड जैपूर और मरम स्वस्थ होता है और छेतन निर्मन होता है। पंच मुद्राओं के माध्यम से इस प्रक्रिया को प्रारंब करते हुए आगे बढ़ेंगे। और गलोबल पीस अपने को ये पांच मुद्राओं जरूर करना है। और इन पांच मुद्राओं के माध्यम से जो हमारे पांच शरीर के मुख केंदर हैं। वह जब एक्टिवेट होते हैं तो शरीर में उर्जा का एक अधवत संचार होता है। इन पांच मुद्राओं को पीस के माध्यम से भी डिफाइन किया जाता है। और इन्हें अरहंत सिद्ध आचार उपाद्य है और साधू के माध्यम से भी हम डिफाइन करते हैं। अंतर कोई ज्यादा नहीं है। कुछ लोग समझते हैं कि ये है अरहंत सिद्ध आचार ये सब्द जैन धर्म के हैं। इसलिए ये है जैनों का योग है। ऐसा नहीं समझना चाहिए। अरहंत सिद्ध आदी ये सब ऐसे नाम हैं जो किसी ना किसी क्वालिटेटिव परसन की ओर हमें इंडिगेट करते हैं। अरहंत का मतलब होता है जिनोंने अपने अंतरंग के शभी शत्रूं को जीत लिया है। अरी माने होता है शत्रू हंत माने हनन करने वाला। वह कोई भी व्यक्ति हो सकता है ब्रह्मा नाम हो विश्नु नाम हो महिश्वर नाम हो कोई भी नाम हो अरहंत का मतलब है जिसने अपने अंतरंग के शत्रूं को जीत लिया। अपने कसायों पर, अपने क्रोध पर, अपने काम पर, अपने इर्शा पर जिन्होंने विजय प्राप्त कर ली हो उन्हें हम अरिहंत कहते हैं। तो एक thinking हमारी अंदर यह आनी चाहिए कि यह हम किसी भगवान की तरफ नहीं कह रहे हैं। अरिहंत का मतलब कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसके अंदर इस प्रकार के दोष नहीं होतें। इस प्रकार के कोई भी विकार मानसिक नहीं होतें। जिनें हम भी छोड़ना चाहते हैं। सिद्ध भगवान, सिद्ध आत्मा इसका मतलब होता है जिनोंने अपनी हर तरीके से अपनी सिद्धी कर ली है अब उन्हें कुछ भी सिद्ध करने को बचा नहीं है जो complete soul जिसे हम कहते हैं वो सिद्ध कहलाते हैं मतलब जो बिलकुल purified soul हो गए जिनके अंदर अब कुछ भी किसी भी तरीके का कोई भी foreign matter नहीं है और वो किसी भी तरह के किसी भी व्यक्ति या किसी भी परिस्थिती के प्रभाव में नहीं आते उन्हें हम सिद्ध कहते तो सिद्ध का मतलब कोई ऐसा नहीं समझना कि किसी भगवान की तरफ हम ले जा रहे हैं सिद्ध मने वे प्यॉर शोल्स जो कहीं पर भी हो वो हमारे लिए शक्ति दे हम उनकी बस केवल भावना करें आचारे ये तो बड़ा common नाम है जो हमें अध्यात्म की दिख्षा दे जो हमारे लिए अध्यात्म का आचारण कराएं वो हमारे लिए आचारे होते हैं उपाध्याय जो हमें इस अध्यात्म का ग्यान दे हैं वो हमारे लिए उपाध्याय होते हैं और साधू जो उसी प्रकार के अध्यात्म में ढ़ल जाते हैं और सुयम भी उसी प्रकार की साधना करते रहते हैं उस अफसादू कहलाते हैं तो इस तरीके से इन पांच नामों को भी अगर हम ध्यान में रखें तो हमारे लिए किसी भी प्रकार का कोई भी मन में विकल्प नहीं आता और हम इस लड़मोकार को या इन पंच नामों को भी हम बड़े व्यापक द्रिश्टी कौन से देख सकते हैं तो सबसे पहले आपके लिए अगर ये अरहंत सिद्ध समझ में नहीं आता तो P.E.A.C.E. इसकी थूर समझने की कोशिश करें और P.E.A.C.E. पौवर तो पौवर कौन देगा तो अरहंत ही हमको पौवर देंगे तो हम अपने जब दोनों हाथ उपर उठाते हैं तो अरहंत भगवान जहां कहीं पर भी आकास में विच्रण कर रहे हों आप ऐसी मन में भाव ना लाएं कि हम उनके चरणों को छू रहे हैं उनके चरणों को हम टच कर रहे हैं ठीक है नए? करें सुरूँ ओम अरहं नामः दोनों कौनियों को सीधा रखेंगे और हाथ उपर मिले हुए अपने मन में भाव करेंगे कि हम अरियंत भगवान के चरणों का इसपर्स कर रहे हैं वह महान आत्मा है वह महान पुरुष जनोंने सब प्रकार के विकारों पर विजय प्राप्त कर ली है हाँ, अपने मनी मन प्राप्त नमद्रावना है प्राप्त नमद्रावना है इसी तरह से सिद्ध आत्माओं को याद करेंगे जनोंने अपनी आत्म सिद्धी कर ली और जने अब कुछ भी करना बाकी नहीं, ऐसे सिद्ध आत्माओं को अपनी हतेलियों पर हम इसमरन करेंगे, हतेलियों से प्राप्त हुई उरजा सीधा हमारे हिरदय तक पहुचती है और हिरदय में प्राप्त हुई उरजा पूरे शरीर में प्रभाहित होती है यह एक सरीर विग्यान का सिद्धानत शिद्ध हगवान को आँठ बंद करके अपनी हतेलियों पर इस्मरंड करें ओम अरहम नमहां प्रार्थन मुद्रा आचारी मुद्रा बनाएंगे ज्यान मुद्रा के साथ अपने हाथों को अपने कंदों के पास ले जाकर कंदों को और पीछे की योर खीशेंगे और चेस्ट को as possible as बाहर नकालने की कोशिस करेंगे ओम अरहम नमहां ओम अरहम नमहा चोथी मुद्रा किसके लिए है P E A C for B for Power पहली मुद्रा से क्या मिलती है आपको Power E for Energy दूसरी मुद्रा से क्या मिलती है A for Activity तीसरी मुद्रा से क्या मिलती है और चोथी मुद्रा C for Creativity आपके जीवन में कुछ ऐसी चीजें जिने आप करना चाहते हैं नहीं कर पाते हैं ये सब चीजें आपको इससे मिलेंगे तो चोथी मुद्रा के लिए हातों को ऐसे नहीं करना ऐसे करना और जैसे कि हम दीवाल को पुष्ट कर रहे हो और अपनी कलाई में 90 डिगरी का एंगिल देखना पांचों उंगलियों तो मिली रखना दोनों हातों के अंगुठों के बीच में डिफरेंस रखना और कुशिस कर ना कि हम अपनी आई साइट को अपने दोनों थंप्स पर कंसंट्रेट करें ओम अरहम नामाहा ओम अरहम नमाहा ओम अरहम नमाहा के जी से लाएं बिल्कुल चिंता नहीं करें आपका पंजा कहीं निकल के नहीं जाएगा और आनन्द भाव के साथ हर्स भाव के साथ चेहरे पर प्रसन्नता, मुस्कान जितना आप ला सकते हो बना के रखें ओम अरहम नमाहा ओम अरहम नमाहा इसके बाद तबला नमाहा Om Arham Naamaha ओम अरहम नामा हाँ थक गया है? थकना नहीं? गर्मी आ गई? धीर धीर आने भी चाहिए है जितना आपके अंदर भीतर से गर्मी आ गई है गर्मी आएगी ये बाहर मालूम है? बहुत फ्री में मिलने वाली ये बहुत बड़ी-बड़ी आउसदी है यहाँ पर और इस बातावरण की सारी आउसदी को आपको ग्रहन करा दूँ इस भावना से यहाँ पर अरहम योग रखा गया है क्योंकि जितना आप भीतर से एक्टिव होकर गे इसको गेन करेंगे उतना ही ये इनर्जी आपके काम में आएगी तो यहाँ पर बहुत अच्छी आउसदी फैली हुई है चारों और नजाने कितने तरीके की जड़ी बूटियां होती हैं कितने तरीके की बनस्पतियां होती हैं और सबकी हवा के अंदर जब मिक्सिंग हो जाती है तो वह जब हम उसको लेते हैं तो वो हमारे लिए बहुत मेडिशन का काम करती है समझा रहा ना तो यहाँ पर आपको not only meditation but you also gain medicine समझा रहा है medication यह भी हो रहा है ठीक बार चलो पांचवी मद्रा एफ और evolution चूंकि हम जुकना नहीं जानते हमारे मस्तिस्क में अनेक तरीके के विचार हमें अकड़के बनाए रखते हैं जिससे हमारा विकास नहीं हो पाता तो हम इस तरीके से जुकना सीखें तो हमारे अंदर evolution होगा ठ दीरे दीरे ऐसा भी कर सकते हैं उपर पहले दौनों हातों को ले जाए और फिर जो है दीरे दीरे नीचे ले करके आएं ओ मनी-मन में बोलना ताकि आपकी स्वास न फूले जो जिनकी कमर थोड़ी सी ज़्यादा बड़ी है वो ना भी कर पाएं तो जितना संभव उतना करें ओम अरहम नमाः ओम अरहम नमाः ओम अरहम नमाः ओम अरहम नमाः ठीक सीधे बेढ़ें पूर्ण सांत भाव के साथ बेढ़ें पूरे शरीर को बिना राक के बिना द्विश के केवल शरीर की तरह ही देखें ना शरीर से मोह, ना राग, ना ग्रणा, सिर्फ शरीर शरीर है, मैं चैतन्य चैतन्य आत्मा हूँ मैं हूँ वो नहीं जो तुम्हें दिख रहा हूँ किसी को देखना नहीं, यह मैसूस करना कि दुनिया जब हमें देखती है, तो वह केवल मेरे शरीर को देखती है, मैं जो चैतन्य आत्मा हूँ, उसे कोई नहीं देखता, इसलिए मैं दुनिया से कह रहा हूँ मैं हूँ वो नहीं जो तुम्हें दिख रहा हूँ मैं हूँ जो नजर से परे ही रहा हूँ मैं जो नजर से परे ही रहा हूँ, नजाने कहां से यहां आ गया हूँ मैं चेतन हूँ तन में समाया गया हूँ जो छूटा है मुझसे वो मेरा नहीं है जो छूटा है मुझसे वो मेरा नहीं है मैं बंधन से मुक्ती को अब पा रहा हूँ मैं हूँ वो नहीं जो तुम्हें दिख रहा हूँ मैं हूँ जो नजर से परे ही रहा हूँ अपने दोनों हाथों को गिसकर हतेलियों को गिसकर अपने आखों पर रखें पूरे शरीर पर टच करें कि मैं खोया नहीं मैं यहीं हूँ अपने पास जितनी भी उर्जा अपने काम में आया अपने पास रखें बाकि सब उर्जा को विश्चु कल्यान के लिए प्रवाहित करें सब को शुक मिले, सब को शान्ती मिले इस भावना के साथ इस मंत्र का उच्चारण करें और अगर हम ये प्रोसेस लगातार केबल चालिस दिन तक अपना लें तो आपके जीवन के अंदर वो बदलाव आएंगे आप अपने अंदर वो बदलाव महसूस करेंगे जो बदलाव आपको पिछले चालिस सालों से नहीं आयों और जितना आपने सीखा है अगर उसको आप दस मिनट भी अपनी प्रैक्टिस में सुभह करें या साम को करेंगे तो आपको इससे बहुत अच्छे लाव होंगे यह अपने अंदर एक भीतर से परिवर्तन लाने का अपने आपको सुधारने का और अपने आपको मजबूत बनाने का एक बहुत अच्छा सादन है योग ध्यान का मतलब केवल इतना ही नहीं होता कि हम अपने सरीर को स्वस्थ रखें हम अपने मन को भी स्वस्थ बनाए अपने चित्त को विकारों से मुक्त करें पंच तमस का मुद्रा ना सिफ हमारी शरीर और मन पर प्रभाव डालती है बलकि हमें भक्ती से पंच पयमेश्थी से जोडती है हमें धरम से जोडती है जैसा कि अरम श्री ने कहा कि पंच तमस का मुद्रा हमारे शांती बदान केती है इसकी हर एक मुद्रा हमारी पीस में अपना योगदान देती है तो आज आप प्रयास करेंगे कि कल के सक्ट्व से पहले आप और आपका अरम साथी यानि परिवार का वैस सदस्य जिसे आपने अरम यात्री बनने की प्रेड़ना दी थी, दोनों कम से कम एक बार पंच पुद्रा का अभ्यास अवश्य करें. तब तक के लिए सबी को जय चिनें. आद्विक जैन, आन्या जैन एवं समस्त पहाडिय परिवार जैपूर राजस्थान. फर्म, ERL इन्फराटेक लिमिटेड एवं अक्षद अपार्टमेंट प्राइवेट लिमिटेड जैपूर.